दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। देखिए, आज का वीडियो लेक्चर आप लोगों को हिंदी सॉरी मैं इतना सारा हिंदी हंड्रेड मार्क्स का वीडियो बना चुकी हूँ, इसलिए बार बार वही मुँह से निकल रहा है। देखिए, आज का वीडियो इंग्लिश कंपोजिशन जिनका फिफ्टी मार्क्स है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा एग्जाम में जाने से पहले तक। ओके, आप लोग एग्जाम में जाने के दिन तक मैं इसमें जितना भी बताऊंगी, अगर ग्रामर पोर्शन आप लोग अच्छे से नहीं भी देखते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन लिटरेचर पोर्शन अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि ग्रामर में बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन आता है, आप लोग खुद से भी कर लीजिएगा। लेकिन ये सभी क्वेश्चन आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और मैं आज सभी के सभी क्वेश्चन बहुत जगह से हंड्रेड परसेंट कन्फर्म करवा ली हूँ, उसके बाद आप लोगों को बता रही हूँ, ताकि आप लोगों को एक भी क्वेश्चन गलत नहीं हो सके। ओके, तो आज का क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनका इंग्लिश फिफ्टी मार्क्स है। तो, तो चलिए, मुझे जो बोलना था वो बोल चुके हैं। अगर आप लोग चैनल पे, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पे आप लोगों को स्टडी से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट हमेशा मिलता ही रहेगा। ओके, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, everything seems to go downhill with the explosion of the farm of. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा स्नोबॉल। क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, which revolution does Animal Farm attack. तो आप लोगों का इसका होगा रशियन रेवोल्यूशन। ओके, तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है आप लोगों का, old major notion that all humans are enemies is summed up in the statement. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा four legs good two legs bad. तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। What kind of leader is Napoleon. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, the cart horses specially Boxer represent what part of communist Russian society. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, दी पॉलिटिकल एलाइट। देखिए बस एक वीडियो आप लोग के लिए इनफ है। तो आज मैं आप लोगों को सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने वाली हूँ, तो आप लोग पेशेंस बना के वीडियो को पूरा देखिए। Boxer is sold to the knackers for what reason. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा he is hurt and no longer work. तो आप लोगों का सिक्स का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। सेवन क्या है, by the end of the novel the final commandment states. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा all animals are equal except the pigs. देखिए आप लोगों को मैं एक सजेशन देना चाहूँगी अपने तरफ से, आप लोग यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा एनिमल फार्म नोवेल और किसी न किसी अच्छा कोई ना कोई वीडियो, बहुत सारा वीडियो आ जाएगा जिसमें से आप लोग को जो भी अच्छा लगेगा एक बार आप लोग नोवेल को जरूर देख पढ़ लीजिए, मतलब कि देख लीजिएगा उस वीडियो से। ओके, तो आप लोगों से एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोग आसानी से बना पाइएगा। क्वेश्चन नंबर एट क्या है आप लोगों का, which Russian leaders does Snowball represent. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी जो है ना इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है Trotsky. The pigs convert old major system of thought into belief system called. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा एनिमलिज्म। तो नाइन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
टेन नंबर क्या है, what event leads to the animal rebellion, तो आप लोगों का इसका करेक्ट हो जाएगा Mister Jones forgets to feed the animals. तो टेन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। एलेवन नंबर क्या है, who represent Stalin in Animal Farm, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेपोलियन। तो एलेवन नंबर का क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है, what does Boxer feel when he thinks he killed a farm hand, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा रिग्रेट। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या आप लोगों का, by the end of the novel things were far better than they had ever been in John's time, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा फॉल्स। ऑप्शन नंबर बी जो है ना थर्टीन का वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Napoleon use the line young days as a military threat, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रू। फोर्टीन का ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। Who dies in a battle of cowshed, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओनली वन सीप। तो फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, Napoleon abolish the singing of the birds of England because it gave the animal revolutionary ideas, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the pigs were fair leaders who created a better life for the other animal on the farm, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फॉल्स। सेवनटीन का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट है। एटीन नंबर क्या है, अकॉर्डिंग ऐसे देखिए आप लोग अगर फिफ्टी मार्क्स का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप लोग, मुझे पता है एनिमल फार्म तो आप लोग नोवेल पढ़ ही लिए होंगे क्योंकि ये आप लोग का सिलेबस में है, तो आप लोग को भी पता चल रहा होगा मैं सही बता रही हूँ या गलत। हंड्रेड परसेंट सभी के सभी क्वेश्चन सही है, तो आप लोग विश्वास करके वीडियो को देख सकते हैं। According to Orwell the change from a Caesar to communist leadership is doomed to result in the same life for those in the lower classes, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, all of the pigs treat the other animals like Napoleon does, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नाइनटीन का बी। चलिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या है, the animal that tries to manipulate the animals through fears of Jones return is, तो आप लोगों का ट्वेंटी का होगा स्क्यूलर, ऑप्शन नंबर सी जो है ना ट्वेंटी का वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, twenty one, this pig is used as a propaganda machine by Napoleon, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी। हम लोग ट्वेंटी हाँ देख चुके हैं, ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, what do the pigs buy, तो इसका हो जाएगा मोर विस्की, तो आप लोगों का ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी टू तक हो चुका है। ट्वेंटी थ्री क्या है, what is the overriding factor that determines the animals place in society, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देयर इंटेलिजेंस। ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। ट्वेंटी फोर क्या है आप लोगों का, which pig writes the poem lauding Napoleon, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा Squealer. तो आप लोगों का 24 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 25 क्या है, which of the pigs proves the best writer. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर होगा स्नोबॉल। ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 26 क्या है, which animal leaves the farm voluntary. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मॉली। 26 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 27 क्या है, Orwell suffered a bullet injury during. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्पेनिश सिविल वार। 27 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which character in Animal Farm work tirelessly until he could no longer work. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉक्सर। 28 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 29 क्या है, what was Orwell's real surname. तो आप लोगों का 29 का ब्लेयर, ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 30 नंबर क्या है, who gives a speech to all the farm animals. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओल्ड मेजर। नेक्स्ट क्या है, who was forced to leave Animal Farm because he was Napoleon main rival. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओल्ड मेजर। 31 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। 32 क्या है, what corrupts the ruler according to Orwell. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पावर। 32 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 33 क्या है, what does Napoleon discover about Frederick payment. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा it's a fake money, it is a fake money. तो 33 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 34 क्या है, what kind of satire is found in Animal Fire. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल। 34 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो करेक्ट है। 35 क्या है, हु रोट एनिमल फार्म। तो आप लोगों का हु रोट एनिमल फार्म तो जॉर्ज ऑरवेल। तो आप लोगों का देखिए ये क्वेश्चन फिक्स है, आप लोग के एग्जाम में आएगा, देख लीजिएगा आप लोग। 36 क्या है, what kind of story does the author call Animal Farm. तो आप लोगों का इसका हो जाएगा फेरी टेल। तो आप लोगों का 36 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 37 क्या है, where does Animal Farm begin. तो आप लोगों का where does Animal Farm begin on the farm. तो 37 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 38 क्या है, who owns the farm where the story of Animal Farm begins. तो आप लोगों का इसका मिस्टर जोन्स। 38 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 39 क्या है, in what state does Mister Jones head to bed at the beginning of the story. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ड्रंकन। तो 39 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो करेक्ट है। 40 क्या है, what is the name of the song that Old Major teaches the animals. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बीस्ट ऑफ इंग्लैंड। तो 40 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the only animal who does not attend Old Major meeting in the barn is. तो आप लोगों का 41 का हो जाएगा option number A Moses is the correct answer. Next क्या है, What type of animal is Old Major, तो आप लोगों का ए पिग हो जाएगा। 42 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा क्योंकि जितने भी important objective क्वेश्चन है सभी को कवर किया जा रहा है, तो आप लोग पेशेंस बना के क्लास को पूरा देखिए। What does Old Major wish to share with the other animals in chapter 1, तो 43 का आप लोगों का क्या हो जाएगा, his dream from the prior night. तो 43 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 44 क्या है, नेम द पार्ट। देखिए अब आप लोगों का जो एनिमल फार्म से आप लोग बस दो ही चीज़, तो बस एक एनिमल फार्म नोवेल जो है वो पढ़ लीजिएगा ना, और इतना बेसिक ग्रामर तो सबको बहुत बच-, मतलब कि बचपन से ही आता है, क्लास 3 से ही सब ग्रामर पढ़ते हैं, तो आप लोग सिर्फ नोवेल अच्छे से पढ़ लीजिएगा ना, तो आप लोग आसानी से 50 आउट ऑफ 50 स्कोर कर पाइएगा। 44 क्वेश्चन नंबर क्या है, name the part of speech of the underline word I bought a beautiful dress at the mall. तो आप लोग का ब्यूटीफुल जो है ना वो ब्यूटीफुल क्या है, क्वेश्चन नंबर 44 में पूछा गया, तो आप सभी को पता होगा ब्यूटीफुल जो है वो एक एडजेक्टिव है, तो 44 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए 45 क्या है, name the part of speech of the underline you what did she ask you to. तो आप लोगों को पता होगा प्रो यू जो है वो प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्या होता है, जो नाउन के बदले आता है। नाउन के बदले कौन आता है, ही आता है, सी आता है, इट आता है, यू आता है। ओके, तो आप लोगों का ये सभी जो है ना वो प्रोनाउन हो जाएगा। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ग्रामर में कुछ मैं आप लोग को समझा भी दूंगी ताकि आप लोग के लिए एग्जाम में आसानी हो। चलिए देखिए 46 क्या है, name the part of speech of the underline word I left my shoes under the kitchen table. तो देखिए ये आप लोगों का अंडर हो गया, ऑफ हो गया, एट हो गया, इनटू हो गया, ऑन टू हो गया, ये सभी के सभी आप लोगों का प्रेपोजिशन होता है। तो 46 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। 47 क्या आप लोगों का, name the part of speech of the underline word if we finish our work quickly we can go to the movies. तो आप लोग का क्विकली जो है ना वो एक एडवर्ब है, तो 47 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए आप लोग देख सकते हैं ग्रामर बहुत ही इजी टाइप का पूछा गया है model paper में, तो एग्जाम में भी कुछ इसी टाइप का पूछा जाएगा। Fill in the blanks with suitable position the train arrived dash the platform. तो आप लोग को इसमें प्रीपोजिशन फिल करना है, तो इसका हो जाएगा एट द प्लेटफॉर्म। तो 48 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो करेक्ट है। 49 क्या है, fill in the blanks with a suitable preposition he died dash shock. तो आप लोगों का 49 क्या हो जाएगा, विथ। 49 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 50 क्या आप लोगों का the correct indirect form of the sentence Ravi said to me I am sure I have met your girlfriend before would be. तो वुड बी, तो आप लोगों का 50 का करेक्ट क्या हो जाएगा, Ravi told me that he was sure he had met my girlfriend before. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी जो है ना क्वेश्चन नंबर 50 का वो बिल्कुल करेक्ट है। Ravi told me that he, देखिए ये आप लोगों का इसमें जो मेट है ये मतलब कि इसमें जब आप लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं ना जब भी, तो ये सेड जो है ना वो टोल्ड में चेंज हो जाता है। तो आप लोग ए को तो ऐसे ही कट कर सकते हैं। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। 51 क्या है, what would be the correct indirect form of the sentence the teacher said to student well done. तो आप लोगों का इसका आंसर क्या हो जाएगा, द टीचर 51 है ना, द टीचर प्रेजेस द बॉयज। देखिए मैं आप लोगों को इसका, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि इसमें बॉयज़ तो कुछ है ही नहीं, यहाँ पे स्टूडेंट होना चाहिए। 51 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। 52 क्या है, man proposes God disposes is an example of. तो आप लोगों का 52 का कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो 52 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो करेक्ट है। 53 क्या है, I wandered lonely as a cloud is a example of. तो आप लोगों का इसका हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्या है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। तो आप लोगों को पूछा गया हुआ है इसमें से करेक्ट सेंटेंस क्या है, तो she lives in an apartment. तो आप लोगों का 54 का जो है ना वो ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए बस आप लोगों को एक ही काम है, इंग्लिश 50 मार्क्स के जितने भी स्टूडेंट एग्जाम देने जा रहे हैं ना सभी के पास इस वीडियो को पहुंचा दीजिए, ओके। और आप लोगों को जो कुछ भी चाहिए होगा, जिस भी विषय का कुछ भी एजुकेशन से रिलेटेड, आप लोग मुझे comment सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आप लोगों को सभी कुछ प्रोवाइड करवा दूंगी। 55 क्या है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। तो आप लोगों का 55 का क्या हो जाएगा, I wish I were young again. देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत ही फेमस है, हमेशा पूछा जाता है ये आई विश आई वेयर वाला, तो आप लोग इसको भी याद रखिएगा, आई विश आई वेयर। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, we dash to the cinema last night. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, we had gone, okay, we had gone to the cinema last night. The price of mangoes, the price of mangoes has gone, gone, gone up. तो ओके, तो आप लोगों का गोन अप, तो आप लोगों का 57 का है ना ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 58 क्या, he promise that he dash hard. तो आप लोगों का 58 का क्या करेक्ट हो जाएगा, would work, okay, he would work hard. तो 58 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। 59 क्या आप लोगों का, he died of cancer but she died dash injury. तो आप लोगों का इसका 59 का जो है ना ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्या है, the work was done dash haste. तो आप लोगों का 60 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है, मतलब 6 का डी कौन सा है, 2। 61 क्या है, the village was destroyed, the village was destroyed with fire. तो आप लोगों का 61 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। I have known him dash a long time. तो आप लोगों का 62 का आप लोगों का कौन सा करेक्ट हो जाएगा, 62 का बी 4। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, he died dash his country. तो आप लोगों का he died dash his country तो क्या हो जाएगा आप लोगों का 63 का फोर हिज कंट्री। तो 63 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट है। 65 क्या है, आप लोग शायद स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए होंगे। तो 63 का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। और 64 क्या है, they live dash the same roof, तो they live under the same roof. तो 65 क्या है, don't cry dash spilt milk, तो डोंट क्राई आप लोग का don't cry over spilt milk. तो नेक्स्ट क्या है, I am tired dash doing this job, तो आप लोगों का 66 का क्या हो जाएगा, of doing this job. 67 क्या, it is a ten o'clock dash my watch, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाय। नेक्स्ट क्या है, he agreed to dash my order, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कैरी आउट। 69 क्या है, he dash in the he broke down in the middle of his speech. 70 क्या है, प्लीज डैश द लैम्प, तो आप लोगों का 70 का क्या हो जाएगा, 70 का आप लोगों का please put off the lamp, तो 70 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 71 क्या है, you can not always dash appearance, तो आप लोगों का 71 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो 71 का option number A go with correct है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हिज अंकल डैश हिम, तो आप लोगों का his uncle his uncle looks at him, तो आप लोगों का 72 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 73 क्या है, he is dash with fever, तो आप लोगों का 73 का he is laid in with fever, तो आप लोगों का 73 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 74 क्या है, the governor dash the prizes, the governor gave up the prizes, तो 74 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 75 क्या है, he dash the problem in a few minutes, तो आप लोगों का 75 का क्या हो जाएगा, वर्कड एट, तो आप लोगों का 75 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। 76 क्या है आप लोगों का, ही डैश स्मोकिंग, तो आप लोगों का 76 का हो जाएगा ही, 76 का क्या हो जाएगा, 76 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 77 क्या, ही डैश माई प्रपोजल, तो आप लोगों का he backed off my proposal, ही उसके बाद 77 हो चुका है। 78 क्या, he said I can help you, तो आप लोगों का 78 का क्या हो जाएगा, he said that he could help me, तो आप लोगों का 78 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। 79 के our teacher said don't waste time, तो our teacher advice us not to waste time. Next क्या है, सी सेड थैंक यू, तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, सी सेड थैंक यू का सी थैंक्ड मी, तो आप लोगों का 80 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए ये सभी क्वेश्चन अगर क्लास टेंथ में भी जो एग्जाम हुआ था ऑब्जेक्टिव उसमें भी पूछा गया हुआ था और ट्वेल्थ में भी। She asked him what do you want, तो आप लोगों का 81 का क्या हो जाएगा, 81 का ऑप्शन नंबर, तो आप लोग क्या देखें, तो आप लोग देखें क्वेश्चन नंबर 80 का कौन सा करेक्ट आंसर था, क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट था, 81 का आप लोग का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट था, और 82 का आप लोगों का 82 का कौन सा करेक्ट है, do you want new clothes, तो आप लोगों का इसका 82 का ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, He said what a beautiful place, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? He exclaimed with joy that it was a beautiful place. तो आप लोगों का 83 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट है। इसका आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बता चुके हैं। चलिए देखिए 84 क्या है, the saint said God helps those who help themselves. तो आप लोगों का the saint said that God help helped those who help themselves. तो आप लोगों का 84 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 85 क्या है, डेथ। चलिए देखिए 85 नंबर क्वेश्चन क्या है, death lays his icy hands on king is an example of. तो आप लोगों का इसका कौन सा करेक्ट आंसर है, आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 86 क्या है, पर्सोनिफिकेशन इज डैश। तो आप लोगों का 86 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो करेक्ट है, giving death to alive things. तो आप लोगों का 86 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 87 क्या है, speech is silver but silence is golden is an example of. तो आप लोगों का इसका ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एंथेट। 88 क्या है, give every man they thy ear but few thy. तो आप लोगों का 88 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वॉइस, ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। 89 क्या है, the child is the father of man is an example of. तो आप लोगों का हो जाएगा एपिग्राम, ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्या है, I came I saw I conquered is an example of. तो आप लोगों का 90 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, हाइपरबोल। नेक्स्ट क्या है, the more haste the less speed is an example of. तो आप लोगों का इसका ऑप्शन नंबर 91 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल करेक्ट है। 92 क्या है, one of my friends dash a car. तो आप लोगों का one of my friends has a car. तो 92 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 93 क्या है, bread and butter dash a good breakfast. तो आप लोगों का is a good, good breakfast. देखिए बहुत सारे स्टूडेंट को लगेगा ये दो वर्ड है तो आर लगना चाहिए, बट इसमें इजी लगता है। ओके, 93 का ऑप्शन नंबर डी जो है ना यही बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, one must keep dash promises. तो आप लोगों का 94 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आप लोगों के एग्जाम में आ सकता है। One must keep one's promises. Next क्या है, 95 ही रन्स डैश। तो आप लोगों का 95 का ही runs fast, option number B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, fill in the blanks with suitable word, all that, all that glitters is not gold. तो 96 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा, हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। 97 क्या है आप लोगों का, a little dash is a dangerous thing. तो ए लिटिल नॉलेज या फिर लर्निंग, ओके, कम ज्ञान है ना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक, खतरनाक होता है। तो 97 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। 98 क्या है, fill in the blanks with suitable words, all is well that dash well. तो आप लोगों का 98 का all is well that ends well, मतलब अंत भला तो सब भला, बोलते हैं ना सब, अंत भला तो सब भला।
99 क्या है, what does this proverb mean, birds of a feather flock together. तो आप लोगों का 99 का क्या हो जाएगा, like minded people come together. तो 99 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। What does the proverb mean, face is the index of man. तो आप लोगों का फेस रिफ्लेक्ट्स आवर पर्सनालिटी। तो 100 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर मतलब 100 क्वेश्चन कर चुके हैं, 50 क्वेश्चन और करेंगे, बस वीडियो खत्म ही हो जाएगा। तो थोड़ा पेशेंस बनाए रखिए और वीडियो को पूरा देखिए। चलिए देखिए 101 नंबर क्वेश्चन क्या है, there is no dash in this train. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, there is a no room in this train. तो 101 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। वेस्टेड टाइम्स डैश रिटर्न, तो आप लोगों का वेस्टेड टाइम नेवर रिटर्न्स। तो आप लोग जो टाइम वेस्ट करते हैं ना पूरे दिन, वो कभी भी रिटर्न नहीं आने वाला है, इसलिए पढ़ाई पे ध्यान दे दीजिए और एग्जाम में अच्छा स्कोर कीजिए। तो 102 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 103 क्या है, dash you like some water. तो आप लोगों का इसका क्या होगा, would you like some water. तो 103 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Who dash not know Tagore, तो मतलब टैगोर को कौन नहीं जानता है। तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, who do not know Tagore. Okay, तो 104 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। Ramesh prefers tea dash coffee, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टू कॉफ़ी। 105 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, I dash live here in my childhood. तो आप लोगों का I use to live here in my childhood. तो आप लोगों का 106 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। 107 क्या, what is the meaning of the compound word happy go lucky. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा one who does not believe in luck. तो 107 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, चूज दी। देखिए अब बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन है, बस करेक्ट स्पेलिंग खोजना है। तो आप लोगों से ये सभी में से करेक्ट स्पेलिंग क्या है, तो आप लोगों को पता होगा एक्टिविटी का स्पेलिंग क्या होता है, A C T I V I T Y. तो आप लोग देखिए A, A C T I V I T Y option number कौन सा दिया हुआ है, एक्टिविटी। 108 का सभी के सभी ऑप्शन देखिए ए सी टी आई। देखिए मुझे तो 108 का बी और डी दोनों के दोनों सेम ही लग रहा है, कहीं भी डिफरेंस नहीं लग रहा है। Okay, A C T I V I और ए भी तो सेम ही लग रहा है ना। चूज द करेक्ट। देखिए आप लोग एक्टिविटी का स्पेलिंग क्या होता है, एक्टिविटी, एक्टिविटी, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, मतलब सभी के तो सभी तो सेम ही दिया हुआ है। तो 108 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर कोई मान लीजिए सही, आप लोगों को एक्टिविटी का स्पेलिंग यही होता है, अच्छे से पता है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, choose the word with correct spelling. तो आप लोग को ट्रांजिस्टर का स्पेलिंग बताना है, कौन सा ट्रांजिस्टर का स्पेलिंग सही है। तो ट्रांजिस्टर का स्पेलिंग जो है ना क्या होता है, ट्रांजिस्टर। ओके, आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, कौन सा करेक्ट स्पेलिंग है अचीव का। तो आप लोगों का अचीव का A C H I E V E होता है, ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, We saw him dash, तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, हैज लेफ्ट। ओके, 101 का ऑप्शन नंबर, 111 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 112 क्या है, he said that he was playing tennis, तो he is playing tennis said he. Okay, he is, आप लोगों को पता होगा पास्ट जो है ना वो प्रेजेंट जो है वो पास्ट में चेंज होता है, तो यहाँ पास्ट है तो इसको प्रेजेंट में चेंज कर दीजिए। 112 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 112 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चलिए देखिए 113 क्या है, he said time and tides, time and tide waste waits for none, तो आप लोगों का इसका करेक्ट हो जाएगा he said that time and tides waits for none, तो 113 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। She said how exciting the sunset is, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 104 का she exclaimed with joy the sunset was very exciting, तो 114 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए 114 तक अब देखिए 115 नंबर क्वेश्चन क्या है, she has been dash sorry she has been studying dash five in the morning. तो आप लोगों का 115 का देखिए मैं आप लोगों को एक कंसेप्ट सिखाना चाहती हूँ। जब भी आप लोगों को कोई फिक्स टाइम के बारे में पू-, बोलेगा तो आप लोगों का उसमें सिंस लगेगा, मतलब यहाँ बता रहे हैं ना फाइव पाँच बजे से वो पढ़ रही है या फिर क्या कर रही है, टाइम पूरा फिक्स कर रहा है तो आप लोगों का इसमें सिंस लगेगा। यही अगर सीधा लिख देता टू डेज, मतलब कोई भी फिक्स नहीं ना है कब से दो दिन की बात किया जा रहा है, तब वहाँ पे फोर लगता है। तो आप लोग सिंस और फोर का कंसेप्ट भी समझ लीजिए ताकि अगर कोई दूसरा क्वेश्चन भी आता है तो आप लोग आसानी से बता पाइएगा, क्योंकि सेम क्वेश्चन लिटरेचर से आ सकता है लेकिन ग्रामर का सेम क्वेश्चन नहीं आएगा। बस कंसेप्ट वही, मतलब आप लोगों को बस इसमें ये model paper जो जारी किया गया है ना, तो इससे बस आप लोगों को देखना है टेंस से क्वेश्चन आ रहा है, प्रीपोजिशन से है, आप लोग को एडवर्ब मतलब कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच से है, तो ये सभी देखने के लिए आप लोगों को बस model paper जारी किया गया हुआ है। 116 का क्या है, I can not rely dash my memory for names, तो आप लोगों का 116 का, तो 116 क्या है, I can not rely dash my memories for names, तो आप लोगों का 116 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा ऑन। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, my father wants you dash see him, तो my father wants you to see him, तो आप लोगों का 117 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। What is the distance dash Chennai to Patna, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा from. Do not, do not dash a lie, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा do not tell a लाई, ये तो बहुत ही ईजी है। The saint said that man dash mortal, तो मैन इज मॉर्टल सभी को पता होता है, मैन इज मॉर्टल, तो 120 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। What dash you been doing since morning, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा what have you been, okay, तो आप लोगों का वन एट्टी, वन ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। I don't like dash music, तो I don't like the music, 122 का ये हो जाएगा। Which is dash better of the two, तो आप लोग का which is a better of the two.
नेक्स्ट क्या है, dash higher you go the cooler it is. तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, the, the higher you go the cooler it is. The colour of her eyes dash black, black. तो आप लोगों का इसको the colour of her eyes is black. Okay, आप लोगों का 125 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। 126 क्या है आप लोगों का, I saw him while he dash the road. तो आप लोगों का 126 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, वाज क्रॉसिंग। नेक्स्ट क्या है, मैन डैश मॉर्टल। तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, मैन, मैन इज मॉर्टल। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, leave my class dash once. तो आप लोगों का leave my class at once. चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, my father dash for a walk every morning. तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, my father, my father goes for a walk every morning. तो 129 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। Choose the word with correct spelling. तो आप लोग का ट्रायंगल का स्पेलिंग बताना है। तो आप लोग का ट्रायंगल का करेक्ट स्पेलिंग क्या होता है, T R I A N G L E. तो आप लोगों का इसका correct answer option number A correct हो जाएगा। ट्री एंगल, तो ट्री देखिए फिर एंगल देखिए। 131 क्या आप लोगों का, choose the word with the correct spelling. तो आप लोगों से प्रे-, प्रेसिडेंट का करेक्ट स्पेलिंग पूछा जा रहा है। तो आप सभी को पता होगा प्रेसिडेंट का करेक्ट स्पेलिंग क्या होता है, P R E S I D E N T. तो 131 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो आप लोग देख लिए इसका correct answer option number B correct है। नेक्स्ट क्या है, who is the most powerful character in Animal Farm. तो आप फिर से लिटरेचर में वापस आ चुके हैं। तो आप लोगों का पावरफुल कैरेक्टर एनिमल फार्म में पावरफुल कैरेक्टर कौन सा है, नेपोलियन। तो 132 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 1984 is a novel by, तो आप लोगों का 1984 इज अ नोवेल बाय क्या हो जाएगा, और 1984 जो है ना ये नो-, नोवेल किसके द्वारा है, तो ये आप लोगों का ऑरवेल के द्वारा है। तो 133 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। 134 के आप लोगों का what kind of novel is 1984। तो आप लोगों का क्या करेक्ट हो जा-, आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, कौन सा करेक्ट है, 134 का ऑप्शन नंबर ए। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 134 का क्या कौन सा करेक्ट है, तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 134 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। 135 क्या, what is Mister Jones main vice, तो आप लोगों का 135 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, अल्कोहल टेकिंग। 135 का क्या करेक्ट आंसर है, 135 का option number B correct answer है। 136 क्या, what do the pigs paint on the side of the barn, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर है दी सेवन कमांडेंट्स। तो 136 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Shooting an elephant by Orwell is, तो आप लोगों का 137 का एन एस से करेक्ट आंसर हो जाएगा, शूटिंग एन एलिफेंट। ओके, तो 137 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Which animal hide during the battle of the cowshed, तो आप लोगों का 138 का मोली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
ओके, बस ख़त्म ही है, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए अब और थोड़ा सा अंदर से खुश हो जाइए से हाँ वीडियो कंप्लीट होने वाला है। इंपॉर्टेंट 139 क्या है, who said all art is propaganda, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, Orwell, option number C correct answer है। ऑरवेल वाज बॉर्न एट, तो आप लोगों का मोतिहारी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, ऑरवेल वाज बॉर्न, तो देखिए ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा ही मतलब जाएगा। 141 का नाइनटी, 1903 हो जाएगा। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 142, ऑरवेल वाज अपोज्ड टू, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैपिटलिज्म, तो 142 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, ऑरवेल डाइड इन, तो आप लोगों का 143 का क्या हो जाएगा, Orwell died, died in 1950, तो 143 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, Beaumaris days is a dash by Orwell, तो आप लोगों का Beaumaris days is a dash by Orwell क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, नोवेल। ओके, 144 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। 145 क्या, you as well as Ravi dash responsible, तो आप लोगों का 145 का क्या हो जाएगा, are you as well as Ravi are responsible. 146 क्या है, चूज दी करेक्ट स्पेलिंग, तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर है कैशियर, मतलब कै-, कैशियर का करेक्ट स्पेलिंग बताना था, जो कि ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट स्पेलिंग दिया हुआ है। देखिए आप लोग का बहुत सारा क्वेश्चन तो स्पेलिंग पे ही पूछा जा रहा है। 147 क्या है, dash he is dash the chair, तो आप लोगों का he is on the chair. चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 50 किलोमीटर ए लॉन्ग डिस्टेंस, तो क्या हो जाएगा, 50 kilometre is a long distance, तो आप लोगों का 148 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Okay, 50 kilometres is a long distance. चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, the team dash for England last week, तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, हैज लेफ्ट, तो 149 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 150 क्या है, it rain dash last night, तो आप लोगों का it rain black and white, sorry it rain cats and dog, okay हाँ कैट्स एंड डॉग हो जाएगा। ओके, 150 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से मैं आप लोगों को, आप लोगों के model paper में जितने भी 150 important objective दिया हुआ था सभी के सभी करवा दी हूँ। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग पूछिएगा इसका पासिंग मार्क्स क्या है, तो मैं बता दूँ इस 50 में आप लोगों को 17 मार्क्स लाना है। ओके, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट पासिंग मार्क्स पूछते रहते हैं, तो आप लोगों को 17 नंबर लाना है। चलिए मैं आप लोगों को ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे comment सेक्शन में बता दीजिएगा। वीडियो खत्म हो जाने के बाद जो एडवर्टाइजमेंट चलेगा उसको प्लीज़ देख लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।